दोस्तों, आज के वीडियो में परमाणु द्रव्यमान, मोलर द्रव्यमान और मोलों की संख्या ज्ञात करना, इन सब के बारे में मैं बताऊंगा, तो इस वीडियो को अंत तक देखें। सबसे पहले दो सूत्र आपको याद करने होंगे, जिसमें n बराबर m बटे m, एक सूत्र ये है और एक सूत्र n बराबर n बटे एन जीरो। यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो n छोटा n है ये मोलों की संख्या है, जो छोटा m है वो द्रव्यमान है जो कि आपको दिया जाएगा, जो ग्रामों में होगा, और जो बड़ा m है वो मोलर द्रव्यमान है, मोलर द्रव्यमान। इसके अलावा जो बड़ा n है, बड़ा n है वो आप आयनों की संख्या मान सकते हैं या इसको परमाणु की संख्या मान सकते हैं या अणु की संख्या मान सकते हैं, अणु की संख्या। और एन जीरो है ये आवागाद्रो संख्या है, आवागाद्रो संख्या। और आप जानते हैं जो आवागाद्रो संख्या है इसका एक मान होता है जो कि निश्चित है। आवागाद्रो संख्या का मान छः पॉइंट जीरो बाईस इंटू दस की घात तेईस, ये आवागाद्रो संख्या का मान है। अब दोस्तों इस मान को, यानी हमारे पास ये दोनों जो सूत्र थे, इन दोनों सूत्रों को हम एक तरीके से लिख सकते हैं। देखो ये n बराबर m बटे m है और ये n बराबर n बटे एन जीरो है, तो हम इसको इस प्रकार लिख सकते हैं, m बटे m बराबर n बटे एन जीरो। तो इस से हमें तीन मान दे रखे हैं, तो चौथा मान हम आसानी से निकाल सकते हैं। अब, अब हम इनका एक एक उदाहरण लेते हैं। जैसे आपको ये दिया जाए कि C two H five C O O H, इसका मोलर द्रव्यमान निकालना है आपको, तो इसका मोलर द्रव्यमान कैसे निकालेंगे। देखिए, देखिए यहाँ पर जो कार्बन है इसकी संख्या दो है और एक कार्बन परमाणु का जो द्रव्यमान होता है, परमाणु द्रव्यमान होता है वो बारह है, तो दो को हम बारह से गुणा करेंगे, फिर प्लस, फिर यहाँ पर पाँच हाइड्रोजन है और हाइड्रोजन परमाणु का परमाणु द्रव्यमान एक होता है तो एक से इसको गुणा करेंगे, फिर प्लस कार्बन परमाणु का द्रव्यमान बारह होता है तो बारह, फिर ऑक्सीजन का जो परमाणु द्रव्यमान है वो सोलह होता है तो यहाँ पर डबल ऑक्सीजन है तो डबल सोलह, प्लस सोलह और फिर हाइड्रोजन है उसका परमाणु द्रव्यमान एक होता है। तो इस प्रकार इस टोटल इसको जोड़ेंगे तो बारह दूनी चौबीस प्लस पाँच प्लस बारह प्लस सोलह और दो, सोलह दूनी बत्तीस प्लस एक, इसको टोटल हम करेंगे चौ चौहत्तर आता है। जो चौहत्तर ग्राम प्रति मोल इसका मोलर द्रव्यमान आ जाता है। तो इस प्रकार हम मोलर द्रव्यमान निकालते हैं। तो किसी भी अणु का हम मोलर द्रव्यमान इस प्रकार निकाल सकते हैं। इसी प्रकार जैसे और हम उदाहरण लें, जैसे C A C O three, C A C O three का अगर द्रव्यमान निकालें तो कैल्शियम बीस नंबर पर आता है तो इसका परमाणु द्रव्यमान चालीस होता है और कार्बन का परमाणु द्रव्यमान बारह है और ऑक्सीजन का जो द्रव्यमान होता है वो सोलह है। यहाँ पर तीन ऑक्सीजन परमाणु हैं तो सोलह से सोलह को तीन से गुणा करेंगे तो चालीस प्लस बारह प्लस सोलह तीन अड़तालीस, टोटल इसको जोड़ेंगे तो सौ ग्राम प्रति मोल इसका मोलर द्रव्यमान आ जाता है। इसी प्रकार यदि हम जल का देखें एच टू ओ, तो इसका देखेंगे तो दो हाइड्रोजन के परमाणु हैं और हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान एक होता है तो दो को एक से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर प्लस ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान सोलह होता है तो दो प्लस सोलह बराबर अट्ठारह ग्राम प्रति मोल इसका मोलर द्रव्यमान है। इसी प्रकार जैसे सी ओ टू का देखें तो कार्बन का परमाणु द्रव्यमान बारह है, ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान सोलह होता है, यहाँ पर दो ऑक्सीजन परमाणु हैं तो सोलह को दो से गुणा करेंगे तो बारह प्लस सोलह दूनी बत्तीस, तो इस प्रकार टोटल मिला के इसका चौवालीस मोल ग्राम प्रति मोल इसका मोलर द्रव्यमान हो गया। तो इस प्रकार हम इसका मोलर द्रव्यमान निकालते हैं। अब हम एक क्वेश्चन लें, जैसे आपको क्वेश्चन दिया गया है कि जो 120 ग्राम कार्बन, 120 ग्राम कार्बन में ग्राम परमाणु तथा तथा परमाणु की संख्या ज्ञात कीजिए। अगर इस प्रकार का एक क्वेश्चन दिया गया आपको 120 ग्राम कार्बन परमाणु में ग्राम परमाणु तथा परमाणु की संख्या ज्ञात कीजिए, तो इसको हम कैसे ज्ञात करेंगे। देखिए हमारे पास जो सूत्र था कि जो ग्राम, ग्राम परमाणु ग्राम परमाणु हमें निकालना है तो हम क्या करेंगे, द्रव्यमान बटे परमाणु भार, परमाणु भार। तो इसका जो द्रव्यमान हमें दे रखा है 120 और जो कार्बन है उसका परमाणु भार है वो 12 है, तो ये 10 ग्राम परमाणु इसका परमा, ग्राम परमाणु आ जाता है। अब यदि परमाणु की संख्या हमें निकालनी है तो परमाणु की संख्या निकालेंगे। देखो परमाणु की संख्या ये निकालेंगे तो ग्राम परमाणु की संख्या, ग्राम परमाणु की संख्या इंटू एन ए, यानी कि जो आवागाद्रो संख्या है जिसको एन ए या एन जीरो लिखते हैं हम, तो ग्राम परमाणु की संख्या हमारे पास 10 आई है और जो एन जीरो या एन ए है उसका मान यानी आवागाद्रो संख्या का मान जीरो पॉइंट जीरो बाईस इंटू दस की घात तेईस है। अगर इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो छः पॉइंट जीरो दो इंटू दस की घात चौबीस ये इसमें परमाणु की संख्या आएगी। तो इस प्रकार हम ग्राम परमाणु की संख्या को निकाल सकते हैं। अब इसके बाद में जैसे एक क्वेश्चन इस प्रकार दिया गया है, एक कार्बन परमाणु का द्रव्यमान ज्ञात कीजिए। तो एक कार्बन परमाणु का जो द्रव्यमान ज्ञात करेंगे तो देखो कार्बन का परमाणु द्रव्यमान 12 होता है, कार्बन का परमाणु द्रव्यमान 12 होता है। तो एक मोल कार्बन परमाणु में द्रव्यमान की संख्या होगी, द्रव्यमान होगा 12 ग्राम। तो छः पॉइंट जीरो बाईस इंटू दस की घात तेईस परमाणु में परमाणु का द्रव्यमान ये कितना होगा, द्रव्यमान 12 ग्राम होगा। तो एक जो कार्बन परमाणु है इसका द्रव्यमान क्या होगा, बारह बटे छः पॉइंट जीरो बाईस इंटू दस की घात तेईस, ये इसका परमाणु द्रव्यमान होगा। और इसको हम हल करेंगे तो लगभग हमारे पास आएगा एक पॉइंट निन्यानवे इंटू दस की घात माइनस तेईस ग्राम, ये इसका आंसर आएगा। इसी प्रकार एक क्वेश्चन ये देखिए, एक क्वेश्चन ये है कि पाँच पॉइंट पचहत्तर ग्राम सोडियम में मोलों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो पाँच पॉइंट पाँच पॉइंट पचहत्तर ग्राम सोडियम में मोलों की संख्या आपको ज्ञात करनी है। तो देखिए सोडियम का जो परमाणु द्रव्यमान होता है वो तेईस होता है, तो मोलों की संख्या n बराबर हमने पहले देखा है n बराबर m बटे बड़ा M। तो मोलर द्रव्यमान इसका सोडियम का कितना होता है, तेईस होता है। तो इसमें मान रख लें पाँच पॉइंट पचहत्तर बटे तेईस। अगर हम इसको हल करेंगे तो जीरो पॉइंट पच्चीस मोल आएंगे। तो इस प्रकार हम इसको निकाल सकते हैं। अब और भी देखिए हम उदाहरण लें, जैसे एक उदाहरण है कि तीन पॉइंट जीरो एक गुणा दस की घात बाईस एन एस थ्री अणु का द्रव्यमान का द्रव्यमान बताइए। तो इसको देखिए हम पहले एन एस थ्री का जो मोलर द्रव्यमान निकालें तो एन एस थ्री का मोलर द्रव्यमान क्या होगा, देखो जो नाइट्रोजन है उसका परमाणु द्रव्यमान चौदह होता है और जो हाइड्रोजन है उसका परमाणु द्रव्यमान एक होता है। यहाँ पर तीन हाइड्रोजन है तो तीन को एक से गुणा करेंगे तीन आएगा। इस प्रकार टोटल मिला के सत्रह ग्राम प्रति मोल इसका मोलर द्रव्यमान आता है। छः पॉइंट जीरो बाईस इंटू दस की घात तेईस एन एस थ्री अणु में या अणु का द्रव्यमान सत्रह ग्राम प्रति मोल है, तो तीन पॉइंट जीरो एक गुणा दस की घात तेईस, दस की घात बाईस जो क्वेश्चन में दे रखा हमें बाईस एन एस थ्री अणु का द्रव्यमान होगा वो कितना होगा, देखिए सत्रह इंटू तीन पॉइंट जीरो एक इंटू दस की घात बाईस और नीचे चला जाएगा छः पॉइंट जीरो बाईस इंटू दस की घात तेईस। यदि हम इसको हल करते हैं तो हमारे पास जो मान आएगा वो आएगा आठ पॉइंट पाँच इंटू दस की घात माइनस एक। इसको अगर हम ग्राम प्रति मोल में बदलें तो जीरो पॉइंट पिचासी ग्राम प्रति मोल ये मान हमारे पास आ जाता है। तो इस प्रकार इसको हल कर सकते हैं हम। इसके अलावा देखिए हमारे को जैसे 12 ग्राम SO2 gas, 25 ग्राम जल और 22 ग्राम CO2, इसको हमें मोल में बदलना है। तो मोल में बदलने का सूत्र मैंने आपको बताया क्या था, N बराबर M बटे बड़ा M। N मोलों की संख्या है और जो M है ये द्रव्यमान है और जो बड़ा M है ये मोलर द्रव्यमान है। तो देखो 12 ग्राम SO2 को हम मोलों में बदलेंगे तो सबसे पहले हम जो SO2 है इसका मोलर द्रव्यमान निकालें। तो मोलर द्रव्यमान देखो सल्फ, सल्फर का परमाणु द्रव्यमान 32 होता है और ऑक्सीजन का 16 होता है। यहाँ पर दो ऑक्सीजन परमाणु हैं तो 16 को दो से गुणा करेंगे तो 32, तो टोटल मिला के ये चौंसठ ग्राम आता है जो कि SO2 का मोलर द्रव्यमान है। अब इस सूत्र के अंदर हम मान रखें, देखो हमें 12 ग्राम दे रखा है तो 12 ग्राम बटे ये चौंसठ ग्राम जो इसका मोलर द्रव्यमान आया है वो है। अब इसको हम हल करेंगे तो जीरो पॉइंट एक आठ सात पाँच इतने मोल आएंगे। तो इस 12 ग्राम SO2 को मोल में बदलेंगे तो इस प्रकार हम बदल सकते हैं। इसी प्रकार देखिए दूसरा जो है, दूसरा जो है 25 ग्राम जल है, उस 25 ग्राम जल को हम मोल में बदलेंगे तो पहले जल का हम मोलर द्रव्यमान निकालें। तो देखो हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान एक होता है, यहाँ पर दो हाइड्रोजन है तो दो को एक से गुणा करने पर दो आता है, प्लस ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान 16 होता है तो दोनों को हम जोड़ेंगे तो 18, ये 18 ग्राम जो H2O है इसका मोलर द्रव्यमान है और आपको दे रखा है 25 ग्राम द्रव्य, 25 ग्राम जल। तो इस सूत्र में n बराबर m बटे m के अंदर हम मान रखें तो देखिए m का मान हम हमारे को दे रखा है कितना, 25 ग्राम, और जो इसका मोलर द्रव्यमान है वो 18 ग्राम हमने निकाला है, तो 25 में 18 का भाग देंगे तो एक पॉइंट उनचालीस मोल, इतना मोलों की संख्या आएगी 25 ग्राम जल में। इसी प्रकार हमें एक क्वेश्चन ये दे रखा है कि हमें क्या करना है कि जो 22 ग्राम 22 ग्राम जो CO2 है इसको हमें मोलों में बदलना है। तो पहले हम CO2 को, CO2 है इसका मोलर द्रव्यमान निकालें। तो देखिए कार्बन का परमाणु द्रव्यमान है वो 12 होता है, तो कार्बन का परमाणु द्रव्यमान 12 प्लस ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान 16 होता है, यहाँ पर दो ऑक्सीजन है, सोलह को दो से गुणा करेंगे तो सोलह दूनी बत्तीस, तो 12 और 32 को जोड़ेंगे तो 44 ग्राम इसका मोलर द्रव्यमान आता है। मतलब ये बड़ा एम है उसका मान आया है और हमारे पास जो एम है छोटा एम ये हमें 22 ग्राम दे रखा है। तो एन बराबर यानी मोलों की संख्या बराबर छोटा एम बटे बड़ा एम, यानी कि छोटा एम है वो द्रव्यमान है और जो नीचे वाला जो बड़ा एम है ये मोलर द्रव्यमान है। तो जो द्रव्यमान है हमें कितना दे रखा है 22 ग्राम, और इसका मोलर द्रव्यमान हमने निकाल लिया है 44 ग्राम। तो इसको हम हल करेंगे तो हमारे पास 0.5 मोल, तो 0.5 मोल CO2 आता है। तो इस प्रकार हम इसको मोलों में बदल सकते हैं। इसी प्रकार और भी कई उदाहरण हम ले सकते हैं। जैसे एक उदाहरण है कि जैसे आपको इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्ञात करनी है, जैसे 1.4 ग्राम नाइट्रोजन गैस यानी N two gas, N two gas में उपस्थित कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो इसकी इलेक्ट्रॉनों की संख्या हमें ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले हम जो N to gas है इसका मोलर द्रव्यमान निकालते हैं। तो N to का मोलर द्रव्यमान निकालेंगे। देखो जो नाइट्रोजन होता है उसका परमाणु द्रव्यमान 14 होता है और दो नाइट्रोजन के परमाणु हैं तो चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह दूनी अट्ठाईस, ये अट्ठाईस ग्राम इसका मोलर द्रव्यमान है जो बड़ा एम का मान हमारे पास आया है। और मोलों की संख्या निकालते हैं तो मोलों की संख्या निकालने के लिए हमारे पास सूत्र है एन बराबर एम बटे बड़ा एम। तो एम का मान हमें दे रखा है एक पॉइंट चार और जो मोलर द्रव्यमान हमने निकाला अट्ठाईस। अब इसको हल करते हैं तो जीरो पॉइंट जीरो पाँच ये मोल हमारे पास जीरो पाँच मोल, ये मोलों की संख्या हमारे पास आ चुकी है। और अब हम इसके अणु की संख्या निकालें तो देखो अणु की संख्या कैसे निकालेंगे। देखिए अणु की संख्या निकालने के लिए हम क्या करेंगे, आवागाद्रो संख्या है उसको मोलों की संख्या से गुणा करेंगे, मोलों की संख्या। तो आवागाद्रो संख्या का मान आप जानते हैं छः पॉइंट जीरो बाईस इंटू दस की घात तेईस, और जो मोलों की संख्या आपने निकाली जीरो पॉइंट जीरो पाँच। एन टू में इलेक्ट्रॉनों की संख्या निकालनी है तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या देखो नाइट्रोजन, एक नाइट्रोजन है उसमें सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, दूसरा नाइट्रोजन है उसमें भी सात होते हैं, टोटल मिला के एन टू के अंदर चौदह इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो चौदह इलेक्ट्रॉन ये हो गए। अब हमें कुल इलेक्ट्रॉन की संख्या निकालनी है तो इस चौदह को हम इस ऊपर वाले से गुणा करते हैं तो चौदह इंटू छः पॉइंट जीरो बाईस इंटू दस की घात तेईस इंटू जीरो पॉइंट जीरो पाँच, तो इससे हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल मिला के हमारे पास जो मान आएगा वो ये आएगा चार पॉइंट दो एक चार इंटू दस की घात तेईस, ये इलेक्ट्रॉन आएंगे। तो इस प्रकार हम इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी इससे निकाल सकते हैं। तो मुझे आशा है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में जो बेल आइकन है उसको भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। Thank you for watching.